हेलो, जय हिंद, नमस्कार, वंदे मातरम प्यारे साथियों, aim gurukul पर मैं अंकित आप सभी साथियों का हार्दिक स्वागत करता हूं, हार्दिक अभिनंदन करता हूं। कैसे आप सभी? उम्मीद करता हूं कि आप सभी बहुत ही स्वस्थ होंगे और अपनी पढ़ाई को बहुत ही बेहतरीन ढंग से कर रहे होंगे। एक ज़रूरी कारण से मैं कुछ दिन तक बाहर रहा, इसकी वजह से आपसे संपर्क नहीं हो पाया। तो अब उम्मीद करता हूँ कि कंटिन्यू हम लोग अपने वीडियो के माध्यम से संपर्क करते रहेंगे, एक हम लोग अपना संपर्क स्थापित करते रहेंगे। आपके यूपीपी एग्जामिनेशन के बारे में सरकारी एजेंसियां बहुत ही तेज़ी से कार्य कर रही हैं और बहुत जल्द ही इसकी जो आपकी एग्ज़ाम डेट है वो क्लियर होने वाली है, कंफर्म होने वाली है और हो सकता है कि अगले ही महीने इसकी डेट आपकी कंफर्म हो जाए। तो आइए आज हम लोग इस वीडियो के माध्यम से हिस्ट्री के very very most important questions को देखने का प्रयास करते हैं। तो माँ शारदे का आशीर्वाद हम सब पर बना रहे, माँ शारदे का स्मरण करते हुए हम लोग अपने आज की वीडियो का शुभारंभ करते हैं। और आज का अपना पहला क्वेश्चन, आज का अपना पहला क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पर ये रहा। बहुत ही शानदार सा क्वेश्चन और बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन। कह रहा प्राचीन भारत का नेपोलियन किसे कहा जाता था? पहला चंद्रगुप्त मौर्य, दूसरा पुष्यमित्र, तीसरा कनिष्क या चौथा समुद्रगुप्त। तो आपको बताना कि, कि भारत का नेपोलियन की संज्ञा किसे दी जाती है। तो यहाँ पर जो इसका करेक्ट आंसर होने वाला है वह हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी, गुप्त वंश का एक बहुत ही सम्राट, एक बहुत ही प्रतिभावान सम्राट समुद्रगुप्त, जिसे जो है भारत के नेपोलियन की संज्ञा दी जाती है। और समुद्रगुप्त के बारे में जब हम बात करते हैं तो समुद्रगुप्त गुप्त वंश के एक ऐसा प्रतापी शासक था जिसने अपने जीवन में कभी हार नहीं देखी थी। यह जिस युद्ध में जाता था उस युद्ध में इसकी विजय सुनिश्चित होती थी। और इसके साथ ही साथ यह भी एक question very very most important है कि गुप्त वंश का वह कौन सा शासक है जो सिक्के पर वीणा बजाते हुए अपने आप को प्रदर्शित करता है। तो यह भी आपको जानने की ज़रूरत है कि वह समुद्रगुप्त होता है जिसका सिक्के पर वीणा बजाते हुए आकृति अंकित होती है। अच्छा, अगर यह क्वेश्चन यह कह दे कि इसे भारत के नेपोलियन की संज्ञा किसके द्वारा दी गई थी, तो याद रखिएगा सर वी एस स्मिथ के द्वारा। किसके द्वारा? सर वी एस स्मिथ के द्वारा इसे भारत के नेपोलियन की संज्ञा दी जाती है। ठीक है, बहुत बढ़िया। चलते हमने आज के नेक्स्ट क्वेश्चन पर। और नेक्स्ट क्वेश्चन क्या कह रहा है आपकी स्क्रीन पर, कह रहा है कि न्याय दर्शन के प्रवर्तक किसे माना जाता है। बहुत ही बेहतरीन क्वेश्चन है कि न्याय दर्शन के प्रवर्तक किसे माना जाता है। पहला पतंजलि, दूसरा है गौतम, तीसरे हैं कपिल, चौथे हैं जैमिनी। तो आपको बताना है कि न्याय दर्शन के प्रवर्तक किसे माना जाता है। तो देखिए पतंजलि किसके हो जाएंगे? पतंजलि तो हो जाएंगे योग के। किसके हो जाएंगे? योग। बाबा रामदेव योगाचार्य की जो संस्था वो भी किस नाम से है? पतंजलि के नाम से है। ठीक है, तो योग दर्शन के जो प्रवर्तक हो जाएंगे वे हो जाएंगे पतंजलि। न्याय के कौन हो जाएंगे? तो न्याय दर्शन के जो प्रवर्तक हो जाएंगे उनका नाम देखने को मिलेगा क्या? गौतम। कौन? गौतम। तो न्याय दर्शन के जो प्रवर्तक देखने को आपको मिलेंगे उनका नाम गौतम है। और कपिल मुनि की जब हम बात करते हैं तो सांख्य दर्शन के प्रवर्तक हो जाते हैं कौन? कपिल मुनि। कौन हो जाते हैं? सांख्य दर्शन के जो प्रवर्तक होते हैं उनका नाम हो जाता है कपिल मुनि। और जब हम जैमिनी मुनि की बात करते हैं तो मीमांसा दर्शन के प्रवर्तक जैमिनी मुनि के रूप में देखने को मिलते हैं। तो न्याय दर्शन के प्रवर्तक के रूप में हमें गौतम देखने को मिलते हैं। यह बात आपको जानने की ज़रूरत है। चलते हमने आज के नेक्स्ट क्वेश्चन पर, और नेक्स्ट क्वेश्चन आपके स्क्रीन पर प्यारा सा क्वेश्चन ये रहा, करा कि शक संवत कब प्रारंभ होता है? पहला सत्तावन वर्ष, दूसरा अठहत्तर वर्ष, तीसरा तीन सौ बीस वर्ष या चौथा छः सौ छः वर्ष। तो शक संवत का प्रारंभ कब हुआ? तो शक संवत का शुरुआत होती है आपके कनिष्क के द्वारा इसकी शुरुआत की जाती है अपने राज्याभिषेक के समय अठहत्तर वर्ष की में, और यह आपका जो है शक संवत की शुरुआत हो जाती है। और इस संवत का जो पहला महीना होता है वह होता है आपका चैत्र। कौन सा महीना होता है? चैत्र महीना होता है। और भारत सरकार के द्वारा जो आपका संवत प्रयोग किया जाता है वह भी आपका शक संवत होता है। यह जानने की आपको ज़रूरत है। चलते हमने आज के नेक्स्ट क्वेश्चन पर, और आज का नेक्स्ट क्वेश्चन क्या कह रहा है? कह रहा है कि कौटिल्य के अर्थशास्त्र का विषय है। पहला चंद्रगुप्त मौर्य की जीवनी, दूसरा आत्मकथा, तीसरा शासन का सिद्धांत या चौथा है मौर्य वंश का इतिहास। तो आपको बताना है कि कौटिल्य के अर्थशास्त्र का जो विषय है वह क्या है। तो देखिए यहाँ पर क्या करेंगे लोग, अर्थशास्त्र देख करके या उम्मीद करेंगे कहीं ना कहीं आपकी इकोनॉमी से संबंधित पुस्तक है। तो ऐसा कुछ भी नहीं, चंद्रगुप्त मौर्य की जीवनी भी नहीं है, आत्मकथा भी नहीं है। कौटिल्य अर्थात चाणक्य के द्वारा ये अर्थशास्त्र पुस्तक आपकी लिखी गई है और उसमें जो बताया गया है उसमें शासन के सिद्धांत के बारे में पूरी व्याख्या की गई है। एक राजा के कर्तव्य बताए गए हैं और उसको शासन व्यवस्था किस प्रकार चलानी है इसका वर्णन कहाँ किया गया है, तो कौटिल्य द्वारा रचित अर्थशास्त्र में शासन के सिद्धांत की व्याख्या की गई है। बहुत ही बढ़िया क्वेश्चन है आपका, इसे याद रखिएगा, कई बार आपके एग्जाम में पूछा गया है। चलते अच्छा, आचार्य चा, आचार्य चाणक्य के पिता का क्या नाम था? कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बताइएगा कि आचार्य चाणक्य के पिता का क्या नाम था। ठीक है, चलते हमने आज के नेक्स्ट क्वेश्चन पर, और नेक्स्ट क्वेश्चन आपके स्क्रीन पर प्यारा सा ये रहा। कह रहा त्रिपिटक से आशय है किसे? त्रिपिटक से आशय है पहला गांधी जी के बंदर, दूसरा ब्रह्मा विष्णु और महेश, तीसरा जैन ग्रंथ या चौथा बुद्ध के उपदेशों का संग्रह। ठीक, गांधी जी के तीन बंदर आप लोगों को याद होंगे। एक क्या करता था, अपना कनवा बंद करके बैठा रहता था और लिखा रहता था बुरा मत सुनो, ठीक। एक क्या करता था, अपनी आँख पे आँख बंद करके बैठा रहता था दोनों हाथ से, नीचे लिखा रहता था बुरा मत देखो। और तीसरा का क्या करता था, अपना मुँह बंद करके बैठा रहता था और नीचे लिखा रहता था बुरा मत बोलो। तो गांधी जी के तीन बंदर, हालांकि उसका कोई संबंध नहीं है त्रिपिटक से। अब ब्रह्मा विष्णु महेश ये तीन देवता का भी संबंध नहीं है। तो त्रिपिटक आपका है क्या? त्रिपिटक आपका बुद्ध के उपदेशों का संग्रह है। क्या है? बुद्ध के उपदेशों का संज्ञा, संग्रह है। अर्थात कोई ऑप्शन नंबर द यानी डी आपका करेक्ट आंसर हो जाएगा। इस प्रकार यह आपका सही हो जाएगा। तो त्रिपिटक से आशय है बुद्ध के उपदेशों का संग्रह है। त्रिपिटक एक बौद्ध ग्रंथ है आपका त्रिपिटक। बहुत बढ़िया। चलते हमने आज के नेक्स्ट क्वेश्चन पर, और नेक्स्ट क्वेश्चन पर जाने से पहले आप लोगों से एक छोटी सी प्यारी सी गुजारिश कि चैनल पर अगर आप लोग नए हैं चैनल को सब्सक्राइब अवश्य करें और अपने सुझाव हमें कमेंट बॉक्स में अवश्य बताएं। कह रहा पाटलिपुत्र शहर की स्थापना किसने की थी? पहला बिंबिसार, दूसरा अजातशत्रु, तीसरा उदयन, चौथा इनमें से कोई नहीं। तो आपको बताना पाटलिपुत्र शहर की स्थापना किसके द्वारा की गई थी? तो पाटलिपुत्र की शहर की स्थापना की गई थी आपके अजातशत्रु के द्वारा। किसके द्वारा की गई थी? अजातशत्रु के द्वारा की गई थी। यह किस वंश का शासक था? तो यह हर्यक वंश का शासक था। किस वंश का शासक था? ये हर्यक वंश का शासक था अजातशत्रु। और इसी का उपनाम था, इसका उपनाम था आपका कुड़ीक। क्या नाम था? कुड़ीक। कुड़ीक के द्वारा ही आपके पाटलिपुत्र शहर की स्थापना की गई थी। बाद में इसका बेटा उदयन यह कहता है अपनी राजधानी राजगीर, राजगीर से उठा करके पाटलिपुत्र स्थापित कर देता है। तो पाटलिपुत्र शहर की स्थापना किसके द्वारा की गई थी? यह हो जाएगा आपके अजातशत्रु के द्वारा। चलते हमने आज के नेक्स्ट क्वेश्चन पर, और नेक्स्ट क्वेश्चन क्या कह रहा है आपकी स्क्रीन पर है। कह रहा है प्राचीन काल में कुंभा नदी का पुराना नाम क्या था? पहला गंडक, दूसरा काबुल, तीसरा अस्कनी या चौथा सुतुद्री। ये क्या हुआ? प्राचीन काल में कुंभा नदी का पुराना नाम था। हुए हम जिनके लिए बर्बाद। थोड़ा यहाँ मिसप्रिंट हो गया है। यहाँ क्या होगा कि प्राचीन काल में कुंभा किस नदी का पुराना नाम था? किसका? कुंभा किस नदी का पुराना नाम था? ठीक, इसको करेक्ट कर लीजिएगा। किस नदी का पुराना नाम था? पहला गंडक, दूसरा काबुल, तीस, तीसरा अस्कनी या चौथा आपका सुतुद्री। तो जो आपका कुंभा नदी था, कुंभा प्राचीन नाम थे आपका काबुल का। किस नदी का नाम था यह? काबुल नदी का प्राचीन नाम था आपका कुंभा। बहुत बढ़िया, ठीक है। तो प्राचीन काल में कुंभा जो था वो जो है काबुल नदी को कहा जाता था। ठीक, अस्कनी किसको कहा जाता था? तो अस्कनी जो है चेनाब नदी का पुराना नाम नाम था। किसका? चेनाब नदी को प्राचीन काल में अस्कनी के नाम से जाना जाता था। बहुत बढ़िया।
सुतुद्री आपकी सतलुज नदी हो जाएगी। कौन सी? सतलुज नदी हो जाएगी आपकी सुतुद्री। ठीक है, चलते हैं हमने आज के नेक्स्ट क्वेश्चन पर। और नेक्स्ट क्वेश्चन क्या कह रहा है? कह रहा है कि युद्ध के देवता किसे माना जाता था? पहला अग्नि, दूसरा इंद्र, तीसरा सूर्य या चौथा है वरुण। तो युद्ध का देवता किसे माना जाता था? तो वैदिक काल में जो आपके युद्ध के देवता माने जाते थे वे माने जाते थे इंद्र। कौन माने जाते थे? इंद्र। इंद्र को युद्ध के देवता की संज्ञा दी जाती थी। ठीक है, चलते हमने आज के नेक्स्ट क्वेश्चन पर। और नेक्स्ट क्वेश्चन क्या कह रहा है? वह कह रहा है आपका कि आदि काव्य की संज्ञा किसे दी जाती है? पहला रामायण, दूसरा महाभारत, तीसरा गीता या चौथा भागवत पुराण। तो आदि काव्य की संज्ञा किसे दी जाती है यह आपको बताना है। तो देखिए, जो आदि काव्य की संज्ञा दी जाती है वह दी जाती है आपके रामायण को। किसको दी जाती है? रामायण को दी जाती है। अच्छा, रामायण की रचना किसने की थी? तो रामायण की रचना जो की थी वो महर्षि वाल्मीकि जी के द्वारा की गई थी रामायण की रचना। और रामचरितमानस की रचना किसने की थी? तो रामचरितमानस की रचना करते हैं गोस्वामी तुलसीदास जी। ठीक है, चलते हमने आज के अगले क्वेश्चन पर। और नेक्स्ट क्वेश्चन आपके स्क्रीन पर ये रहा, कह रहा प्रसिद्ध दस राजाओं का युद्ध किस नदी के किनारे लड़ा गया? <coughs> सॉरी, पहला परुषी नदी, दूसरा सरस्वती नदी, तीसरा विपाशा नदी या चौथा है आपका अस्कनी नदी। तो आपको बताना है कि प्रसिद्ध दस राजाओं का युद्ध या जिसे हम लोग दस राज्य युद्ध के नाम से भी जानते हैं, किस नदी के किनारे लड़ा गया था? तो इसका जो करेक्ट आंसर हो जाएगा वह हो जाएगा आपका परुषणी नदी के किनारे लड़ा गया था। किस नदी के किनारे लड़ा गया था? यह परुषणी नदी के किनारे यह लड़ा गया था। और परुषणी नदी का वर्तमान में किस नाम से जानते हैं? तो इसे हम लोग वर्तमान में रावी नदी के नाम से जानते हैं। किस नदी के नाम से जानते हैं? रावी नदी के नाम से हम लोग जानते हैं। तो रावी नदी का प्राचीन नाम क्या था? परुषणी नदी था। ठीक है, ये दशराज्ञ युद्ध का वर्णन है। कहाँ पर ये मिलता है? तो ऋग्वेद के सातवें मंडल में। कहाँ पर? ऋग्वेद के सातवें मंडल में आपके दशराज्ञ युद्ध का वर्णन मिलता है, जहाँ पे आपके ये युद्ध का वर्णन किया गया है। और यह मित्र कबीला और सुदास कबीले के बीच में हुआ था। ठीक है, चलते हमने आज के नेक्स्ट क्वेश्चन पर। और नेक्स्ट क्वेश्चन क्या कह रहा है? नेक्स्ट क्वेश्चन आपका कह रहा है गोमटेश्वर की प्रतिमा कहाँ स्थापित है? पहला कर्नाटक, दूसरा भुवनेश्वर, तीसरा जयपुर या चौथा कोणार्क। तो आपको बताना है कि गोमटेश्वर की प्रतिमा कहाँ पर स्थापित है। तो गोमटेश्वर की जो प्रतिमा स्थापित हो जाती है आपके कर्नाटक राज्य में है। कहाँ पर? कर्नाटक राज्य में श्रवणबेलगोला नामक स्थान पर गोमटेश्वर की प्रतिमा स्थापित हो जाती है। यह अच्छा, इसकी स्थापना किसके द्वारा कराई गई थी? तो राजा रचमल के मंत्री थे कौन?
राजा रचमल के चामुंडा राय थे। क्या नाम था उनका? चामुंडा राय। चामुंडा राय के द्वारा यह गोमटेश्वर की प्रतिमा की स्थापना कराई जाती है। चलते हमने आज के नेक्स्ट क्वेश्चन पर, और नेक्स्ट क्वेश्चन का रहा है कि चोलों की राजधानी क्या थी आपको बताना। कावेरी पट्टनम, दूसरा महाबलीपुरम, तीसरा कांची या चौथा है तंजौर। तो आपको बताना चोलों की राजधानी क्या थी। चोर मत करिएगा। तो चोलों की राजधानी क्या थी? बहुत तेज गर्मी पड़ रही है आप, ठीक। तो चोलों की राजधानी क्या थी? पहला कावेरी पट्टनम, दूसरा महाबलीपुरम, तीसरा कांची, चौथा तंजौर। देखिए इस समय गर्मी बहुत ही प्रचंड रूप में अपने पड़ रही है और बहुत ही सावधानी के साथ आप लोग बाहर निकलिए और समय समय पर आप लोग जो है दवा वगैरह लेते रहिए अगर कोई किसी प्रकार की कोई समस्या हो रही है तो। और इस समय बहुत ही ज़रूरी काम है, तभी आप लोग बाहर निकलने का प्रयास कीजिए। तो चोलों की राजधानी क्या थी? चोलों की राजधानी की अगर हम लोग बात करें तो दक्षिण भारत में एक वंश स्थापित हुआ, वह क्या था? आपका चोल वंश था। और उसकी जो राजधानी थी, उसकी राजधानी के रूप में आपके तंजोर देखने को मिलता है। क्या देखने को मिलता है? तंजोर। तो चोलों की जो राजधानी थी वह क्या थी? आपकी तंजोर थी। बहुत बढ़िया, ठीक है। इसकी स्थापना किसके द्वारा की गई थी चोल वंश की? तो विजयालय के द्वारा। किसके द्वारा? विजयालय के द्वारा इसकी स्थापना की गई थी। किसके द्वारा? विजयालय के द्वारा। विजयालय के द्वारा इसकी स्थापना की गई थी और विजयालय को ही नरकेसरी की भी उपमा दी जाती है। ठीक है, चलते हमने आज के अगले क्वेश्चन पर, और आपका नेक्स्ट क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पर यह रहा करा कि आल्हा उदल संबंधित थे। पहला चंदेरी से, दूसरा विदिशा, तीसरा महोबा या चौथा आपका पन्ना। तो आपको बताना है कि आल्हा और उदल का संबंध किस स्थान से था। उसमें आप लोग सुने होंगे ना आल्हा काव्य में कि हाथी पैदा भय कजरीबन घोड़ा काबुल और कंधार, नगर महोबा उदल जन्मे एक से एक माई के लाल। तो इनका संबंध कहाँ से था? तो इनका संबंध हो जाता था महोबा से। कहाँ से? दोनों ही भाई थे और बहुत ही सूरवीर भाई थे दोनों। तो इनका संबंध जो हो जाता है वह हो जाता है आपके महोबा से। कहाँ से हो जाता है? महोबा राज्य से हो जाता है। और कहाँ गया एक मिनट, आपका नेक्स्ट क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पर यह रहा, पृथ्वीराज विजय के लेखक कौन है? बहुत ध्यान से, पृथ्वीराज विजय के लेखक कौन है? पहला चंद बरदाई, दूसरा है पृथ्वीराज चौहान, तीसरा है जयानक या चौथा है नयन चंद्र सूरी। तो आपको बताना पृथ्वीराज विजय के लेखक कौन है। तो इसका जो करेक्ट आंसर आपका बनने वाला है वह हो जाएगा आपका ऑप्शन नंबर सी कि पृथ्वीराज विजय के लेखक हो जाते हैं जयानक। कौन हो जाते हैं? जयानक हो जाते हैं। वहीं अगर क्वेश्चन ये होता है कि पृथ्वीराज रासो के लेखक कौन है तो हो जाता आपके चंद बरदाई। क्या हो जाते हैं? चंद बरदाई हो जाते। और इसी चंद बरदाई ये चंद्रबरदाई जो आपके थे, ये पृथ्वीराज चौहान के दरबारी कवि थे। और जो आप लोगों ने एक सुना होगा, कहावत सुनी होगी कि चार बांस चौबीस गज अंगुल अष्ट प्रमाण ता ऊपर सुल्तान है मत चूक्यो चौहान, यह चंद्रबरदाई जी के द्वारा ही की गई रचना थी। और इसी के माध्यम से इन्होंने पृथ्वीराज चौहान को मोहम्मद गोरी की स्थिति का एक को बताया था और उन्होंने जो है उसका तीर से बेध दिया था। आपका आज का आखिरी क्वेश्चन कह रहा है कि वैदिक काल में अघन्या का प्रयोग किसके लिए किया जाता था? ठीक है, क्वेश्चन है आपका आज का अंतिम क्वेश्चन है आपका, कह रहा है कि वैदिक काल में अघन्या का प्रयोग किसके लिए होता था? पहला सिंह के लिए, दूसरा है कुत्ता के लिए, तीसरा गाय के लिए, या इनमें से कोई नहीं। तो देखिए, वैदिक काल में अघन्या का प्रयोग किया जाता था किसके लिए? गाय के लिए किया जाता था, जिसके, जिसका वध ना किया जा सके उसे कहा जाता था अघन्या। और वैदिक काल में गाय का वध नहीं किया जाता था और यह जो आपका शब्द का प्रयोग किया जाता था अघन्या, यह आपके गाय के लिए प्रयोग किया जाता था। इस तरह से आज हम लोग अपने हिस्ट्री के very very most important question की एक सीरीज देखने का प्रयास कर रहे हैं। पूरी उम्मीद है कि यह वीडियो आप लोगों को बहुत ही पसंद आया होगा और बहुत ही हेल्पफुल होगा आप लोगों के लिए। चैनल पर इसी तरह बने रहें और चैनल को सब्सक्राइब अवश्य करें। मिलते हैं अपने अगली वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।